दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, यदि आप rashtriy aay evam yogyata aadharit chhatravriti pariksha की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें। डेली आप सभी को क्लासेज उपलब्ध कराई जा रही हैं। कई राज्यों में फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं। यदि आप भी NMMS एग्ज़ाम में अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और हिमाचल प्रदेश में फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप वहां से बिलोंग करते हैं तो अपने फॉर्म जो है भरा दीजिए। इसके अलावा अदर राज्यों के सभी बच्चे अपने अपने डॉक्यूमेंट्स मजबूत बना लीजिए और जैसे ही फॉर्म आता है आप लोग फिल कर दीजिए। तैयारी आज से आप स्टार्ट करेंगे तभी आप अच्छे और बेहतर अंक प्राप्त करेंगे और अपने माता-पिता स्कूल का नाम रोशन कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। और ये प्रश्न बच्चों प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, अर्थात पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्न हैं, तो आप सभी लोग इनको ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, जिसमें 2009 से लेकर 2023 तक के सभी प्रश्न पढ़ाए हुए हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप सभी लोग लिंक पर क्लिक करके सीधे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहां पर बहुत सारे वीडियो सीरियल से पड़े हुए हैं, एक एक करके सभी वीडियो देख लीजिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों से सेम टू सेम प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं, तो आप सभी लोग बहुत ही बारीकी से क्वेश्चन को समझते हुए वीडियो को देखें। आज के इस वीडियो में हम लोग भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, साथ में जो भी प्रश्न नए बनने वाले हैं उन पर भी प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे। आइए देखते हैं, पहला प्रश्न बच्चों दिया गया है, पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। कक्षा सात की किताब से ये प्रश्न बच्चों है। ऑप्शन आप देख सकते हैं, ब्रहग्लीन, मिरांडा, छत्रकशिला या क्लिफ। तो पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति बच्चों है छत्रकशिला। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। कई प्रश्न इससे आते हैं कि पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति कौन सी है और वी आकार की घाटी का निर्माण कैसे होता है, यू आकार की घाटी का निर्माण कैसे होता है। तो वी आकार की जो घाटी होता है उसका निर्माण होता है बच्चों नदी द्वारा, यू आकार की घाटी का निर्माण हिमानी द्वारा होता है। तो इन सभी चीज़ों को याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये 2009 में प्रश्न आया हुआ है। दूसरा प्रश्न है, विश्व के सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है एटना, फ्यूजियामा, मोनालोआ, विसुवियस। इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा एटना। ये इटली का ज्वालामुखी है और ये सक्रिय ज्वालामुखी है। तीन नंबर प्रश्न है, अटाकामा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो अटाकामा जो मरुस्थल है बच्चों वो दक्षिण अमेरिका में स्थित है। अगर देश का नाम पूछे तो चिली देश में है, ध्यान रखिएगा। प्रशांत महासागर के तट पर स्थित है। 2009 में आया हुआ प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। अटाकामा मरुस्थल कहाँ है? तो दक्षिणी अमेरिका में स्थित है।
चार नंबर प्रश्न है, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? दो बार प्रश्न पूछा गया 2009 और 2016 में। ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, अफ्रीका, एशिया। तो सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है और सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया। ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया और सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया एक देश भी है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? देशीय महाद्वीप कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? कालाहारी, थार, सहारा, अटाकामा। तो ये सहारा मरुस्थल है जो अफ्री अफ्रीका में पाया जाता है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। छः नंबर प्रश्न है, पंपास संबंधित है घास के मैदान से, क्रिकेट स्टेडियम से, वायुमंडलीय कटिबंध से, पर्वतीय पर्यटन स्थल से। तो पंपास ये घास के मैदान है, ध्यान रखिएगा, और ये अर्जेंटीना देश में पाए जाते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, कंचनजंगा शिखर की ऊंचाई है। तो इसका बच्चों सही जवाब हो जाएगा आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब है। आठ नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत का एकमात्र ठंडा मरुस्थल कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा ठंड कहाँ पड़ती है? लेह लद्दाख में, और वही आपका सही जवाब हो जाएगा लद्दाख, ये सबसे ठंडा मरुस्थल है। भारत का एकमात्र ठंडा मरुस्थल लद्दाख। थार ये जो है राजस्थान में पाया जाता है, जो कि गर्म है। 2010 में आया हुआ प्रश्न है। नौ नंबर प्रश्न कहता है कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। दोदाबेटा, अमरकंटक, महेंद्रगिरी। 2010 में आया हुआ प्रश्न है और कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यह देखने को मिलता है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी, ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको क्वेश्चन रट जाएगा, याद हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न कहता है कि भारत में सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र कौन सा है? धारवाड़ तंत्र, विंध्य तंत्र, कुडप्पा तंत्र, गोंडवाना तंत्र। सही आंसर बच्चों है धारवाड़ तंत्र जो है ये सबसे ज़्यादा शैलयुक्त तंत्र है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि संसार का सर्वाधिक नगरीकृत देश है। संसार का सर्वाधिक नगरीकृत देश, तो ये बच्चों हो जाएगा सिंगापुर। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा घास का मैदान नहीं है? आ, पंपास, कंपास, अटाकामा, लानोज। तो ये जो अटाकामा है ये ऊपर हमने पढ़ा, ये अटाकामा दक्षिण अमेरिका में पाया जाने वाला एक मरुस्थल है। तो सेम आपके तीन जो ऑप्शन है वो घास के मैदान है, जबकि ये क्या है, मरुस्थल है। तो राइट आंसर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक अंग था, तो किस लैंड का जो है अंग था? Jurassic land, Angara land, Aryavart या फिर गोंडवाना लैंड। तो भारतीय उपमहाद्वीप जो है ये गोंडवाना लैंड का हिस्सा था, अंग था। डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। चौदह नंबर बच्चों प्रश्न है, भारतीय मरुस्थल को कहते हैं गोबी, सहारा, थार, अटाकामा। तो ये बच्चों है थार। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। थार जो है भारतीय मरुस्थल है। सहारा अफ्रीका में पाया जाता है और अटाकामा जो है ये दक्षिण अमेरिका में है और गोबी एशिया का है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, भारत किस दिशा में स्थित है? तो यहाँ पर क्वेश्चन बच्चों ये 2012 में जो पूछा गया था, थोड़ा सा ये था कि भारत के किस दिशा में चीन स्थित है। तो यहाँ पर चीन की बात करी जा रही है कि भारत के किस दिशा में चीन स्थित है, तो ये उत्तर दिशा में है। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। भारत के उत्तर में कौन सा है? चीन है और नेपाल है, ध्यान रखिएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश एक महाद्वीप भी है? New Zealand, Australia, England, Bharat. तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। सत्रह नंबर प्रश्न है, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी स्थित है भारत में, नेपाल में, भूटान में या तिब्बत में? तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा नेपाल में स्थित है, जिसे हम लोग एवरेस्ट चोटी कहते हैं और इसकी हाईएस्ट ऊंचाई कितनी है? 8850 मीटर। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, मृतक घाटी जानी जाती है अत्यधिक उष्णता के कारण, अत्यधिक शीतलता के कारण, अत्यधिक गहराई के कारण या अत्यधिक लंबाई के कारण। तो मृतक घाटी अत्यधिक उष्णता के कारण जानी जाती है। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न कहता है कि सही सुमेलित को चुनिए, यानी इसमें जो सही मिलान किया हुआ है उसको चुनना है। तो उन्नीस नंबर प्रश्न है और इसमें ऑप्शन दिए गए हैं पोपा जापान, तो पोपा बच्चों म्यांमार का है तो ये वाला गलत हो जाएगा। फ्यूजियामा म्यांमार, तो ये गलत है, फ्यूजियामा आपका म्यांमार का नहीं है। एटना इटली का है जो कि भारत लिखा है तो ये भी गलत है। तो विसुवियस इटली आपका सही जवाब हो जाएगा। D option is the right answer. ऐसे ही आपको ऑप्शन काटना है, जब आप पढ़ेंगे तो ऑप्शन अपने आप से कट जाएगा कि भाई पोपा जो है ये म्यांमार का है तो जापान से मिल नहीं सकता। एटना में आ, एटना जो है आपका इटली का है तो भारत में मिला हुआ है तो गलत है। तो ऐसे ऑप्शन कट गए। अब आपको जितने ऑप्शन आप काट लेंगे तो सेम में आपको जो है जो गेस लगाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। बीस नंबर प्रश्न है, चट्टानों के अपने स्थान पर टूटने की क्रिया कहलाती है। चट्टानों के अपने स्थान पर टूटने और फूटने की क्रिया अपक्षय कहलाती है। कक्षा सात की किताब ने आपने पढ़ा होगा, ठीक। तो ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, एशिया या दक्षिणी अमेरिका। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया हो जाएगा। सी ऑप्शन सही है।
बाईस नंबर प्रश्न है, भूकंप की तीव्रता मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है, ये प्रश्न हर बार पूछा जाता है। और भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र पूछा जा रहा है, तो ये हो जाएगा सिस्मोग्राफ या भूकंप लेखी यंत्र। या अगर क्वेश्चन इस प्रकार से पूछे कि भूकंप की तीव्रता किस पैमाने पर मापते हैं, तो रिक्टर स्केल होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, मोना लोआ ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? अलास्का, इटली, हवाई द्वीप, जापान। तो ये देखो दो बार प्रश्न आया हुआ है और इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, हवाई द्वीप। चौबीस नंबर प्रश्न है, विसर्प का निर्माण होता है पवन द्वारा, जलप्रपातों द्वारा, नदियों द्वारा, समुद्री लहरों द्वारा। तो विसर्प का निर्माण बच्चों नदियों के द्वारा होता है। नदियां जब एकदम से मोड़ लेती हैं, इस प्रकार से बन जाती हैं एस के आकार में, तो इसी को विसर्प कहा जाता है और ये नदियों के द्वारा ही निर्मित होता है, ध्यान रखिएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, विसुवियस ज्वालामुखी स्थित है। तो विसुवियस कहाँ है बच्चा? तो इटली में है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा, इटली का विसुवियस ज्वालामुखी है। छब्बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा का उदाहरण नहीं है? 2017 का प्रश्न है, बाढ़, रेल दुर्घटना, भूकंप, सूखा। तो ये जो रेल दुर्घटना है ये प्राकृतिक आपदा नहीं है, ये मानव निर्मित होती है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, ग्रेनाइट उदाहरण है आग्नेय शैल का, अवसादी शैल का, रूपांतरित शैल का, इनमें से कोई नहीं। तो ग्रेनाइट जो होता है ये आग्नेय शैल का उदाहरण होता है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, भारत और श्रीलंका अलग होते हैं लक्षद्वीप से, अरब सागर से, पाक जलसंधि से, हिंदू सागर से या हिंद महासागर से। तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा पाक जलसंधि। भारत और श्रीलंका के बीच में जो संधि है वो पाक जलसंधि है। उनतीस नंबर प्रश्न कहता है कि अरावली पर्वत श्रेणी का सबसे ऊंचा शिखर है कंचनजंगा, दोदाबेटा, गुरु शिखर, पारसनाथ। उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ प्रश्न है। Guru Shikhar is the right answer. Guru Shikhar Aravalli पर्वत श्रेणी का सबसे ऊंचा शिखर है। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि अरावली पर्वत किस राज्य में स्थित है। तीस नंबर प्रश्न कहता है कि दिन और रात कहाँ बराबर होते हैं? प्राइम मेरिडियन पर, ध्रुवों पर, विषुवत रेखा पर या अंटार्कटिका पर। तो 2020, 2021 दो वर्षों में पूछा गया प्रश्न है। दिन और रात बराबर होते हैं बच्चों विषुवत रेखा पर, जिसको हम लोग भूमध्य रेखा पर भी कहते हैं, और ये पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। इकतीस नंबर प्रश्न है, विश्व में कितने महाद्वीप हैं? तो आप सभी को पता है विश्व में सात महाद्वीप और पांच महासागर हैं। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में निम्नलिखित नदियों में से कौन दक्षिण की गंगा के रूप में जानी जाती है? ये प्रश्न जो है काफ़ी पेचीदा है, काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है, दो बार प्रश्न आया हुआ भी है।
दक्षिण की गंगा अगर पूछे तो गोदावरी को लगाना है। गोदावरी नदी दक्षिण की गंगा। अगर ये पूछे कि दक्षिण भारत की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा, ये आपका हो जाएगा कावेरी नदी। लेकिन अगर दक्षिण की गंगा पूछता है तो गोदावरी नदी। तो राइट आंसर इसका बी ऑप्शन बच्चों हो जाएगा। बहुत ही अच्छे से इसको याद करिएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, दक्षिणी अमेरिका एवं अफ्रीका महाद्वीपों के मध्य स्थित महासागर का नाम है। तो ये बच्चों है दक्षिणी अटलांटिक महासागर। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस दिया गया है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? 2022 में आया हुआ प्रश्न है। कनाडा, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस। तो रूस क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है और इसकी ट्रिक भी है, ध्यान रखिएगा। रुक चीन अब भारत हमने बताया है। रू का मतलब रूस सबसे बड़ा है। ठीक, इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं। पैंतीस नंबर प्रश्न है, कार्स्ट स्थलाकृति का संबंध है आग्नेय चट्टानों से, चूने की चट्टानों से, बलुआ पत्थर से, लोयस से। तो कार्स्ट स्थलाकृति का निर्माण जो है भूमिगत जल द्वारा होता है और ये चूने की चट्टानों से संबंधित होते हैं। बी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा, हो जाएगा। सौ परसेंट सही ऑप्शन है ये। छत्तीस नंबर प्रश्न कहता है कि पृथ्वी की भूपर्पटी का निर्माण होता है निफे, सीमा, सियाल, इनमें से कोई नहीं। तो छत्तीस का सही आंसर हो जाएगा सियाल। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। पृथ्वी को तीन आंतरिक, पृथ्वी की आंतरिक संरचना का साथ में आपने पढ़ा होगा, उसमें तीन भागों में पृथ्वी की आंतरिक संरचना को बांटा गया है। जो सबसे आंतरिक वाला भाग होता है जिसको क्रोड कहते हैं, इसमें जो है निफे, निफे का मतलब होता है निकिल और फेरस। तो निकिल और फेरस धातुएं पाई जाती हैं, यानी लोहा और निकिल पाया जाता है। और दूसरा जो भाग होता है क्रोड के ऊपर, तो ये होता है बच्चों किसका, ये होता है आपका मेंटल। और मेंटल में दो प्रमुख धातुएं पाई जाती हैं। सीमा का मतलब है सिलिक, जो है सिलिकॉन और मैग्नीशियम, ठीक, सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। और जो सबसे ऊपर वाला भाग होता है इसको भूपर्पटी कहा जाता है। और भूपर्पटी में सियाल का मतलब है सिलिका और एल्यूमिनियम, दो धातुएं पाई जाती हैं। तो इस प्रकार से जो है इसको याद रखिएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न का आंसर आप सभी को देना है। निम्नलिखित में से वी आकार की घाटी की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है हिमानी, वायु, अपचयन या नदी। तो इसका सही जवाब क्या है आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आज के इस वीडियो में बस इतने ही प्रश्न थे और नेक्स्ट वीडियो आप सभी को कल मिलेगी। आप सभी लोग डेली जो है क्लास में ज़रूर जुड़ा करें और साथ में जो भी छात्र आपके आसपास पड़ोस में क्लास में तैयारी कर रहे हैं तो उनको आप प्रोत्साहित करें और बच्चों को हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी करने के लिए प्रेरित ज़रूर करें। और आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों तक शेयर कर सकते हैं, स्टेटस लगा सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।